तो नमस्कार दोस्तों, आज मैं ऐसे व्यक्ति के बारे में आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूं जो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं अखिलेश यादव जी के बारे में आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूं। अखिलेश यादव का जन्म एक जुलाई उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी को हुआ था। यह एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो उत्तर प्रदेश के सबसे युवा मुख्यमंत्री रह चुके हैं। इससे पूर्व वे लगातार तीन बार सांसद भी रह चुके हैं। समाजवादी पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंह यादव के पुत्र अखिलेश यादव ने 2012 के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में अपनी पार्टी का नेतृत्व किया था। अखिलेश यादव की पहचान समाजवादी पार्टी के प्रमुख नेता के रूप में किया जाता है, लेकिन साथ ही अड़तीस वर्ष की उम्र में उत्तर प्रदेश के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बनना भी उनकी विशिष्ट पहचान में शामिल है।